नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे भालू ने खेली फुटबॉल। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्दियों का मौसम था, सुबह का वक्त, चारों ओर कोहरा ही कोहरा। एक शेर का बच्चा सिमटकर गोल मटोल बना जामुन के पेड़ के नीचे सोया हुआ था। इधर भालू साहेब सैर पर निकल तो आए थे, लेकिन पछता रहे थे। तभी उनकी नज़र जामुन के पेड़ के नीचे पड़ी। आंखें फैलाई, अकल दौड़ाई, आहा फुटबॉल। सोचा चलो इससे खेलकर कुछ गर्मी हासिल की जाए। आप देखा ना तब भालू जी ने पैर से उछाल दिया शेर के बच्चे को। हड़बड़ी में शेर का बच्चा दहाड़ा और फिर पेड़ की डाल पकड़ ली, मगर डाल टूट गई। भालू साहब जल्द ही मामला समझ गए, पछताए, लेकिन अगले ही पल दौड़कर फुर्ती से दोनों हाथ बढ़ाए और शेर के बच्चे को लपक लिया। अरे यह क्या, शेर का बच्चा फिर से उछालने के लिए कह रहा था। एक बार फिर भालू दादा ने <clears throat> उछाला, दो बार, तीन बार, फिर बार बार होने लगा। शेर के बच्चे को उछलने में मजा आ रहा था, परंतु भालू थक कर परेशान हो गया था। ओह, किस आफत में आ फंसा। बारहवीं बार उछलते ही भालू ने घर की ओर दौड़ लगाई और गायब हो गया। अब की बार शेर का बच्चा धड़ाम से जमीन पर आ गया, डाल टूट गई। तभी माली वहां आ आया और शेर के बच्चे पर बरस पड़ा। डाल तोड़ दी पेड़ की, आओ हर्जाना। शेर के बच्चे ने कहा, जरा ठीक तो हो लो। माली ने कहा, ठीक है, मैं अभी आता हूँ। माली के वहाँ जाते ही शेर का बच्चा भी नौ दो ग्यारह हो लिया। उसने सोचा, जान बची तो लाखों पाए। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।